अस्सलामुअलैकुम। आप सभी को दूसरा रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। तो जी यह है लगभग सुबह के सवा बारह, साढ़े बारह बजे का टाइम है तो मैं आ गई थी किचन में। तो क्योंकि आज किचन में सबसे पहले मैं बनाऊंगी मीठा, और मीठे में क्या बना रही हूँ, मैं बना रही हूँ कस्टर्ड। क्योंकि आज वही हस्बैंड ने पूछा कि क्या बनना है, क्या करना है, जो दिल चाहे वो बनाओ। तो मैंने कहा चले आज कस्टर्ड बना लेते हैं, तो क्योंकि बच्चों को भी पसंद है और मेरी बेटी का आज फिर दूसरा ही रोज़ा है, क्योंकि उन्होंने पहला भी रोज़ रखा और आज दूसरा भी रखा है, तो बच्चे भी शौक़ से खाते हैं कस्टर्ड। तो मैंने कहा आज कुछ बदल के बना लेते हैं, तो मैंने कस्टर्ड बना लिया। आप सिर्फ मैंने आधा किलो दूध का ही बनाया है। तो यहाँ पर मेरे साथ साथ कस्टर्ड भी बनना है और साथ साथ मैं और चीज़ों की तैयारी कर रही हूँ। यहाँ पे सालन बनाना है मुझे, सालन के लिए आज मुझे बनाना है मिर्च कलिया। तो मैंने उसके लिए हरी मिर्च निकाल ली है और यहाँ कस्टर्ड जो था बिल्कुल रेडी हो चुका था। तो यहाँ मैंने फ़ैन में उसको मतलब करके रख दिया कि ये ठंडा हो जाएगा। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसका अंदर मैं फ्रूट जो है वो कट कर लूँगी। और फिर ये साथ साथ मैं जब फ्रिज में गई तो यहाँ मैंने देखा कि मैं, मैंने कल ये जो कोफ्ते बनाए थे तो जो कीमा बच गया था, मैंने उसके जो कोफ्ते थे ना बिल्कुल प्लेन वाले कोफ्ते बनाकर मैंने फ्रीज़ कर दिए थे। तो मैंने इसको अभी एक बच्चों का टिफ़िन ही है ये इसमें करके और मैंने इसको फ्रीज़र में रख दूँगी कि अब इंशाअल्लाह अब मैं पालक में ही इनको बनाऊँगी, पालक के कोफ्ते बनाऊँगी इंशाअल्लाह। तो यहाँ पर ये मैं जो थी ये सालन की तैयारी कर रही थी। यहाँ मैंने सालन बना लिया है मिर्च कलिया और ये एक आलू निकाल कर लेकर आई हूँ। देखिए कितना बड़ा साइज़ है इस आलू का। तो यहाँ मैं एक आलू लेकर आई थी, मैंने कहा आज फ्रेंच फ्राइज़ बनाऊंगी बेटी की फरमाइश पर। तो मैंने कहा ये इनफ होगा, मगर बेटी ने जब देखा तो वो कहने लगी नहीं नहीं ये तो कम है मम्मू, एक पटाटो और लेकर आइए। तो मैं फिर एक और लेकर आई, फिर मैंने उसको कट करके, खैर मैंने कट करके उनको मगे में पानी भर कर और रख दिया। इधर वो कस्टर्ड भी ठंडा हो चुका था तो उसमें मैंने फ्रूट कट कर लिए, सारे कट करके और उनको सजा धजा कर और इसको मैंने अब रख दूँगी मैं फ्रिज में, क्योंकि ये तो शाम को निकलेगा और शाम को ये नहीं कि मतलब रोज़े के टाइम ही निकालूंगी, रोज़े से आधा घंटा पहले मैं निकाल कर इसको बाहर रख लूँगी, जो इसकी ठंडाई होगी वो निकल जाएगी। इधर मेरा सालन जो था वो भी भुनने पर आ गया था, तो अब ये भुनने लगा है तो इसमें मैंने हरी मिर्चें कट करके बड़े साइज़ में कट करके मैंने हरी मिर्चें डाल दी हैं। अब इसको मैं खूब भून लूँगी और इसको भी रेडी कर लूँगी और इसको कुकर में से मैं निकाल लूँगी किसी दूसरे बर्तन में। आप देखेंगे आके मैं दूसरे बर्तन में निकालूँगी क्योंकि इसको मैं वॉश करके रख दूँगी। और मैंने ये अब मैं धोने में क्योंकि सारे काम से मैं निमट चुकी थी तो मैं बर्तन वॉश करने लगी थी, लेकिन मैंने ये दूसरी बार मैं वॉश कर रही हूँ क्योंकि सुबह एक बार और कर चुकी हूँ मैं, क्योंकि वो सहरी के बर्तन जो थे थोड़े बहुत वो भी वॉश करे मैंने, फिर अब ये दोबारा मैंने वॉश करें। तो यहाँ लगभग दो बजने में आज पाँच मिनट हैं, मैं पाँच मिनट पहले ही निमट चुकी हूँ किचन के कामों से।
तो यहाँ पर ये जो बेटे थे हमारे, ये बैलून से खेल रहे थे और मेरी बेटी जो है ये कह रही थी मेरे सिर में जो है बालों में ऑयलिंग कर दे। तो मैंने कहा चले मैं निमट चुकी हूँ, अभी मैं पहले बेटी की ऑयलिंग करूँगी, उसके बाद जाकर मैं जो है वो ज़ुहर की नमाज़ अदा करूँगी, फिर उसके बाद पढ़ूँगी मैं कुरान। तो यहाँ बेटे जो साहब जो हैं ये कह रहे हैं मम्मू मेरी वीडियो बनाए, मेरी वीडियो बनाए, मैं बैलून से कर लूँ। मैंने कहा लाओ भाई बना लूँ, इनकी भी बना लूँ वीडियो। तो यहाँ बर्तन मैंने सुखाने के लिए रख दी हैं, फ़ैन अब तो खैर फ़ैन चला देती हूँ थोड़ी बहुत देर को मैं, वो ड्राई हो जाते हैं। तो यहाँ सालन जो है ये बनकर रेडी हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। और ये चाय का पानी है, ये भी देख सकते हैं आप। और इधर चलते हैं, इधर मैंने रखा है ये सादा आटा गूंद कर सहरी के लिए। और ये है दाल बची हुई रखी थी तो उसके अंदर मैं मैंने आटा गूंद दिया। आज दाल के पराठे बनेंगे। ये पपाया है, ये पपाया कट कर दिया क्योंकि आज फ्रूट चाट बनेगी नहीं, तो हस्बैंड ने कहा कि पपाया वैसी अलग से काट लो। और इधर जो फ्रेंच फ्राइज़ हैं ये हमारे, इनको मैंने कट करके पानी में भर के रख दिया है। अब ये शाम को जो है ये पानी में से मैं निकाल लूँगी। तो इधर मैं जब नमाज़ पढ़ने गई तो जब नमाज़ पढ़ते में ही मुझे आवाज़ चली गई थी कि हमारे हस्बैंड जो हैं वो वाटरमेलन लेके आए। वाटरमेलन क्यों लेकर आए थे? क्योंकि हमारे बेटे साहब जो हैं वो वाटरमेलन बहुत शौक़ से खाते हैं और सुबह से उन्होंने ज़िद लगाई हुई थी कि मुझे वाटरमेलन चाहिए। तो खैर हस्बैंड लेकर आए थे उनके लिए। तो खैर जब मैंने नमाज़ पढ़ ली तो सबसे पहले मैंने उनको जो था थोड़ा सारा कट करके दिया। मगर वो ये बराबर है कि मेरा भी रोज़ा है, मेरा रोज़ा है। मैं कहती हूँ हाँ रोज़ा है बेटे, खा लो, रोज़े में बच्चे खा लेते हैं। तो खैर उनका रोज़े भी हैं और वो खा भी रहे हैं, मतलब ज़्यादा नहीं खा रहे हैं, थोड़ा बहुत ही खा रहे हैं, मगर उनसे रुका नहीं गया वाटरमेलन देखकर। तो खैर खैर उन्होंने वाटरमेलन खाया और बाकी कट करके मैंने फ्रिज में रख दिया था। अब ये शाम का टाइम है, वही पौने पाँच बजे का टाइम, तो किचन में आ गई थी मैं और आकर मैंने ये पेड़े बना कर रख दिए हैं। और ये जो फ्रेंच फ्राइज़ थे ये मैंने स्ट्रेन करने के लिए रख दिए कि ड्रेन हो जाएगा इसका सारा पानी जो है ना, फिर मैं इसको ऊपर जो भी मुझे मसाला लगाना होगा वो लगा लूँगी। तो सबसे पहले मैंने रोटियाँ बनाई, रोटियाँ बनाने के बाद फिर मैंने बनाए पराठे। पराठे मैंने तले उसी वाली कढ़ाई में जो मेरा मस्टर्ड ऑयल जो है ना रखा हुआ, उसी ऑयल से मैंने ये पराठे तल लिए हैं। और ये पराठे कितने बने थे? छः पराठे बने थे और इसमें से भी डेढ़ पराठा जो है वो बच गया। रोटी तो काम में ही नहीं आई। तो खैर रोटी जो है वो सहरी में जो भी खाई जाएगी वो खाई जाएगी। मैं तो सहरी में खाई नहीं रही हूँ, कल बस खाई थी मैंने आधी रोटी और परसों तो बस मैंने एक कप से दो पापे लेकर खा लिए थे रस। <laughs> या फ्रेंच फ्राइज़ मेरे पराठे डन हो गए थे। मैंने ये अब जो है इसमें आलूओं में मैंने डाल दिया नमक, मिर्च, थोड़ा सा बेस, बेसन और थोड़ा सारा आटा, ये सब कर कर आके मैंने इसमें लपेट दिया है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी कढ़ाई में छुनन से। ये बोलेंगे छुनन <laughs> खैर तो यहाँ पर ये जो था ना, एक बार में पूरा मतलब नहीं हुआ तो दो बार में करके ये हुआ। तो पहले एक बार मैंने करके डाला इसको, फिर दोबारा इसको निकाल लिया, फिर दोबारा करके इसको मैंने फ्राई कर लिया था। और दूसरे चूल्हे पर मैंने सालन जो है वो गर्म करने के लिए रख दिया था, क्योंकि सालन और ये इफ़्तार वगैरह सब साथ में लेकर ही मैं बैठती हूँ, क्योंकि हस्बैंड का ये है कि वो इफ़्तार भी मतलब खाते हैं, ये चीज़ें भी खाते हैं, लेकिन वो सबसे ज़्यादा ना वो कहते हैं कि रोटी सालन हो खाने में, वो ये ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये थोड़ी बहुत चीज़ें लेकर वो जो है वो रोटी सालन ही खाते हैं। और अगर बच्चे खाना चाहते हैं तो वो भी खा लेते हैं और मैं भी खाना चाहती हूँ तो खा लेते हैं। तो एक ही बार में हम सबका मतलब एक बार में ही काम हो जाता है ये। तो यहाँ पर हम लोग बैठ गए थे दस्तरखान पर और मैं पानी फिल कर करके दे रही हूँ। और यहाँ पर कोई शरबत वगैरह भी नहीं बनना है, सिर्फ पानी से ही काम चल रहा है। तो यहाँ पर हम इंतज़ार कर रहे थे कि अब जो है भोंपू जो है वो बोलेगा तो हम लोग वो करेंगे, रोज़ा इफ्तार करेंगे। खैर रोज़ा इफ्तार हो चुका था और आप कहेंगे अब तो ये कचरियाँ दिख रही हैं, तो ये कचरियाँ यूँ दिख रही हैं क्योंकि अब ये टी टाइम हो चुका है। यहाँ पर सबने नमाज़ें वगैरह पढ़ ली थी। अब मैंने चाय भी बना ली थी, तो चाय के साथ कचरियाँ तली थी, ये पापड़ कचरियाँ और ये सब। तो अब ये जो देखिए टेडी बियर बैठे हुए हैं सामने, ये महाशय। <laughs> तो यहाँ पर अब हम लोग सब चाय पी रहे हैं अपनी और ये चिप्स वगैरह खा रहे हैं। और बस अब ये करने के बाद अब दस्तरखान में जो मतलब जो जो चीज़ें होती हैं, ये लोग जब उठते हैं तो थोड़ी बहुत चीज़ें ले लेकर उठ जाते हैं और जाकर ये किचन में रख देते हैं। यहाँ पर एक खजूर बची रखी थी, मैंने कहा चले मैं इसको भी फिनिश कर लेती हूँ, ये क्यों बची हुई रखी है। तो ये किचन में सारा इन लोगों ने ला ला कर सामान रख दिया है। अब ये सारी चीज़ें जो है मैं समेटूँगी, जहाँ जहाँ रखने की हैं वो रखूँगी। जो चीज़ें बच गई हैं उनको मैंने एयर टाइट बॉक्स में करके फ्रिज में रख दिया है और बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो दिख ही रही हैं आपको। मैं बर्तन <laughs> मतलब सिंक में रख रही हूँ, अब बर्तन धो लूँगी, ये सब कर लूँगी। और जो फेंकने का है इसमें मतलब कूड़ा वूड़ा है, गुठलियाँ वगैरह हैं, वो, वो है टिश्यू पेपर है, वो सब मैं डस्टबिन में डाल दूँगी। तो यहाँ पर मेरा जो है अब किचन जो है मैंने बिल्कुल साफ़ कर लिया है, नीट एंड क्लीन हो चुका है मेरा किचन। अब यहाँ पर हो चुकी थी अज़ान भी, लगभग ये साढ़े आठ बजे का टाइम था। तो बस अब मैंने किचन को बिल्कुल साफ़ सुथरा कर दिया है। अब मैं जाऊँगी अपनी ईशा की नमाज़ पढ़ने, तरावी पढ़ने, फिर उसके बाद पढ़ूँगी मैं कुरान। तो यहाँ पर मैंने अपनी पानी की बॉटल भर के रख ली है। अब इसको लेकर मैं चल दूँगी क्योंकि ये मेरी जा नमाज़ के पास रख जाएगी, इसके ऊपर गिलास रखा जाएगा और ये मेरी जा नमाज़ के पास रखी रहेगी। अब मैं इधर आती हूँ बर्तन वाले सेक्शन में, तो इधर आकर मैंने देखा ये दूध मैंने रखा था ठंडा होने के लिए, फ़ैन चल रहा था, तो मैंने कहा लाएँ इसको भी जाकर मैं फ्रिज में रख देती हूँ क्योंकि ये ठंडा हो चुका था। अब इस साइड में जब मैं आई तो हस्बैंड ने हमारे कस्टर्ड खाया था, कस्टर्ड खा के बाउल यहीं छोड़ दिया है जो कि धुलने से रह गया। अब मैं जाकर इसको वॉश करती हूँ। तो बस इसको वॉश करती हूँ और आपसे विदा लेती हूँ। कल मिलूँगी फिर आप लोगों से इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।